करोना संकट के चलते सोलन का व्यपारी बेहत चिंति दिखाई दे रहा है अनलोक होने पर उसे आशा थी कि उसका व्यपार चल निकलेगा और सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाएगा लेकिन उसके व्यपरित आजकल बाजारों से रोनक गाइब है और ग्राहक बेहत कम खरीदा कर रहे हैं राके के त्योहार पर व्यपारियों को आशा थी कि पहले की तरह आमदनी हो जाएगे लेकिन लोग करोना की डर से खरीदारी करने से परहेज कर रहे हैं जिसके चलते व्यपारियों की आशाओं पर पानी फिरता दिखाईते रहा है सोलन के व्यपारियों का कहना ह लेकिन बाजार ज्यादा तर खाली पड़े हैं उनकी राखी ना के बराबर भिक रही है जिसका सबसे बड़ा कारण है कि लोग करोना संक्रमंट से बेहद डरे हुए हैं वे अपने घरों से खरीदारी करने के लिए नहीं निकल रहे हैं बाजार के आसपास रहने बाले लोगों ने ही राखी की खरीदारी की है गाउंबा से खरीदारी करने बाजार नहीं आ रहा है यही बज़ा है कि त्योहार होने के पापजुद भी विबेहत मायूस हैं और हमने यहां पर राखियां लगा रखी है लेकिन राखिय का रिस्पोंस बिल्कुल ही ढिला है मतलब जितने भी यहां के गाओं के निवासी चलते हैं आज कल यहां पर करोना की महामारी के कारण कोई भी इस रास्ते पर नहीं चल रहा है और काम मतलब वेपारी भाईयों का काम इतना डिला हो चुका है कि उनका समान बिल्कुल नहीं भिक रहा और रिस्पॉंस तो बिल्कुल ही बेकार है राखिया हमने वैसे तो फिलाल हर तरह की लगा रखी है दर सर्पे से लेकर राइटी भी है और लो व्राइटी भी है लेकिन मतलब यहां पर कोई भी खरीदार नहीं है सबी वेपारी और राखिया का रिस्पाउस कुछ भी नहीं है पिछली बार तो लगवग ठीकी था इस ब अच्छा चल रहा है काम मार्केट में इतना रश नहीं है ज्यादा भीट भड़का तो नहीं है पर जो जन लोकल हमारे घाक है वो तो आ रहे हैं वैसी जैसे पहले से लिके जाते थे पर अब भार के लोग घाक कम है थोड़े रश कम होने के राखिया में पसा बैजी सस्ते स लेके में गी तक सारी तरह के रख्या हैं मीडियम और ज्यादा मीडियम भिक्रिया ज़्या स्टोन वाली रख्या गी थोड़ी हमारे पास आपकी बच्चों रख्या गी और डोरियां हो गई यहीं ज्यादा भिक्रिया जो